चंद्रपुर जिले में कोरोना का संक्रमन लगातर बढ़ता जा रहा है और आज बीते 24 घंटों में कोरोना के 315 रुगन मिले और वही 5 रुगनों का दुखत ने दन हुआ चंद्रपुर जिले में कोरोना के रुगनों में बढ़त ठमने का नाम ले रही है और आज 12 सितंबर को बीटे 24 घंटों में एक बार फिर 315 रुगन ओर मिले है और इस प्रकार चंद्रपुर जिले में कोरोना संक्रमित रुगनों की संख्या अब बढ़कर 5568 हो चुकी है और वहीं अभी तक 3086 कुरोना की रुगनों का इलाज हो चुका है तता उन्हें अस्ताल से चुटी देदी गई है और वहीं वर्दमान में 2416 रुगनों पर इलाज शुरू है और चंद्रबु जिले में कुरोना से अब तक 46 डोगों का दुखत निदन हो चुका है जिसमें चंद्रबु जिले के 60 एलंगाना राजे के एक बुल्डाना की एक गर्चुली के दो तता योत्माल जिले के दो रुगनों का समाविश है और आज बीते 24 घंडों में पांच रुगनों का दुखत निदन होगा जिसमें पहला निदन अजलेश वर्ण चंद्रबु के 63 वर्षिय पुरुष संक्रमित व्यक्ति का हुआ इस संक्रमित व्यक्ति को 11 सितंबर को शाच्की वैदे की महाविद्याले रुगनाले में भर्ति किया गया कोरोना के साथ उसे हिदय की भी बिमारी थी 12 सितंबर को तड़के सुबा उसका दुखन निदन हुआ इस संक्रमित को 27 अगस को शाच्की वैदे की महाविद्याले रुगनाले में भर्ति किया गया था कोरोना के साथ उसे निमूनिया की भी बिमारी थी 11 सितंबर को उसका दुखन निदन हुआ और वहीं 14 दुखन निदन घुटकाला तलाब जंदबुर के एक 54 वर्षिय पूरुष संक्रमित का हुआ 8 सितंबर को इस संक्रमित को शाच्की वैदे की महाविद्याले रुगनाले में भर्ति किया गया कोरोनाक साथ उसे निमुनिया की बिमारी थी 11 सितंबर को उसका दुखन निदन हुआ चंदरपुल जिले में लगातार कोरोना के रुगनों में बढ़त हो रही है और इस संबन में लगातार जिला प्रशाशन दौरा अनेक प्रकार की उपाय योजना किये जा रहा है जिला प्रशाशन दौरा बताए कि प्रत्यक उपाय योजना पर नागरित अमल करें क्योंकि यही सभाई की वांग है अपने हाथों को सेनिटाइस करें सोचल डिस्टन का पालन करें मास पहन करी घरों से बाहर निकलें स्वास संबन्दी अगर कोई भी कखलीब हो तो तुरंत इस संबन में संबन्दी विवाब को जानकरी दें और चंद्रबु जिले के बाहर से अगर आप आते हैं तो इसकी भी तुरंत सुचना जिला प्रशाशन को दें